हेलो बच्चों, आज हम class 8 का practice set 8.2 शुरू करने वाले हैं। practice set 8.1 का वीडियो भी मैंने अपलोड किया है, सबसे पहले आप वो देख लीजिए ताकि आगे का ये जो प्रैक्टिस सेट है वो आपको अच्छे से समझ में आ जाए। तो आइए अब शुरू करते हैं practice set 8.2। हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, draw a rectangle ABCD such that length AB 6 centimetre and length BC 4.5 centimetre. हमको rectangle ABCD draw करना है जिसकी लेंथ AB 6 centimetre रहेगी और लेंथ BC 4.5 centimetre रहेगी। यहाँ तो हमको सिर्फ दो ही चीजें दी है और इस पे से हमको rectangle ड्रॉ करने के लिए बोला है। और पहले हमने क्या देखा है कि अगर हमको किसी भी Quadrilateral की मिनिमम 5 चीजें अगर पता है तो हम Quadrilateral ड्रॉ कर सकते हैं। तो rectangle भी तो एक Quadrilateral है, तो हमको मिनिमम 5 चीजें तो इसकी पता चाहिए, राइट। तो अब ये 5 चीजें पता करने के लिए सबसे पहले हमको rectangle की प्रॉपर्टीज क्या है वो देखनी पड़ेगी। तो देखते हैं rectangle की प्रॉपर्टीज, क्या क्या प्रॉपर्टीज है rectangle की। सबसे पहले rectangle की डेफिनेशन देख लेते हैं। If all angles of a quadrilateral are right angle it is called a rectangle. अगर किसी Quadrilateral का हर एंगल राइट एंगल है, राइट एंगल मतलब 90 डिग्री का एंगल अगर है तो वो rectangle होता है। That means ये जो Quadrilateral है ABCD, ये जो Quadrilateral है ABCD, इसके देखिए चारों एंगल्स हमको बताए हैं right angle, right, right angle का ये सिंबल है। तो ये जो ABCD ये Quadrilateral है यहाँ पर, ये क्या है, ये rectangle है। क्यों है rectangle? क्योंकि इसके चारों एंगल्स जो है वो राइट एंगल है। तो हमको एक प्रॉपर्टी तो पता चली कि उसके चारों एंगल्स राइट एंगल होते हैं। अब अगली प्रॉपर्टीज क्या है देखते हैं। Opposite sides of a rectangle are congruent. किसी भी rectangle की अपोजिट साइड्स जो होती है वो कॉन्ग्रुएंट होती है, that means वो सेम लेंथ की होती है। तो यहाँ पर ये जो साइड PQ है और साइड SR है, ये दोनों सेम लेंथ की है, ओके। उसी तरह से लेंथ PS और लेंथ QR, ये दोनों साइड्स भी एक दूसरे के अपोजिट साइड में है, तो वो भी एक दूसरे को कॉन्ग्रुएंट रहेगी। तो कॉन्ग्रुएंट का मतलब होता है कि उनकी लेंथ सेम रहेगी, ओके। नाउ सेकेंड प्रॉपर्टी क्या है, diagonals of a rectangle are congruent. Rectangle के जो डायगोनल्स होते हैं, डायगोनल मतलब अपोजिट एंगल्स को ज्वाइन करने वाला जो सेगमेंट होता है उसको डायगोनल कहते हैं। तो PR, ये जो डायगोनल है PR और QS, ये दोनों डायगोनल्स भी कॉन्ग्रुएंट होते हैं, मतलब उन दोनों की लेंथ भी सेम होती है, okay. Now diagonals of a rectangle bisect each other.
rectangle के जो डायगोनल होते हैं वो एक दूसरे को बाइसेक्ट करते हैं। बाइसेक्ट करते हैं उसका मतलब क्या है कि दोनों एक दूसरे को सेम इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करते हैं। दैट मीन्स ये दोनों ने एक दूसरे को इंटरसेक्ट किया है, राइट? तो इंटरसेक्ट करने के बाद ये जो दो पार्ट्स बने हैं, ये PT और TR, ये दोनों पार्ट्स सेम लेंथ के हैं, ओके? और QT और ST ये दोनों पार्ट भी सेम लेंथ के हैं, ओके? तो ये सारी प्रॉपर्टीज rectangle की है। अब हम ये फर्स्ट क्वेश्चन इजीली सॉल्व कर सकते हैं। कैसे? देखिए, लेंथ ए बी 6 सेंटीमीटर है तो इसके अपोजिट वाली जो साइड रहेगी वो भी 6 सेंटीमीटर रहेगी। लेंथ बी सी 4 पॉइंट सेंटीमीटर है तो बी सी के अपोजिट वाली साइड 4 पॉइंट सेंटीमीटर रहेगी। दैट मीन्स हमको चारों साइड्स पता है, ओके? और ये rectangle है तो इसके चारों एंगल्स भी राइट एंगल रहेंगे, मतलब 90 डिग्री के रहेंगे, तो हमको चारों एंगल्स भी इसके पता है, ओके? अब हम इजीली rectangle ड्रॉ कर सकते हैं। सबसे पहले हम रफ फिगर ड्रॉ करेंगे। तो रफ फिगर में हमने देखिए ये rectangle ड्रॉ किया है, इसके चारों एंगल्स जो है वो 90 डिग्री है और इस ये इसको नाम दे देंगे पहले A B C and D. Length A B इसकी है 6 सेंटीमीटर और लेंथ बी सी ये वाली साइड ये है 4.5 सेंटीमीटर। अब ये 6 सेंटीमीटर है, लेंथ ए बी 6 सेंटीमीटर है, इसका मतलब लेंथ डी सी भी 6 सेंटीमीटर है और बी सी 4.5 सेंटीमीटर है तो लेंथ ए डी भी 4.5 सेंटीमीटर है। तो ये रफ फिगर हमने ड्रॉ कर ली है। अब हम फेयर फिगर ड्रॉ करते हैं। उसके लिए हमको कंपास का, प्रोटेक्टर का और स्केल का यूज करना पड़ेगा। स्केल की हेल्प से हम 6 सेंटीमीटर का सेगमेंट ड्रॉ करेंगे। इसको हम नाम दे देंगे सेगमेंट ए बी। इसकी लेंथ कितनी है? 6 सेंटीमीटर। अब हमको क्या पता है, rectangle का हर एक एंगल जो होता है वो 90 डिग्री का होता है, राइट?
अब हम प्रोटेक्टर का जो मिड पॉइंट है वो पॉइंट ए पर रखेंगे।
हमको 90 डिग्री का एंगल ड्रॉ करना है, राइट? तो इसको हम ए पर रखेंगे और ये जो 90 लिखा है वहां पर हम इसको मार्क कर देंगे। यहाँ पर हमने मार्क कर दिया और ये जो एंगल बना है वो 90 डिग्री का बना है, ओके? तो इसको मार्क कर देंगे 90 डिग्री का।
अब हमको पता है कि लेंथ ए डी ये 4.5 सेंटीमीटर है। यहाँ पर 4.5 सेंटीमीटर पर डी ये पॉइंट है, तो उसको फाइंड करने के लिए हमको कंपास का यूज करना है। तो कंपास में अब हम 4.5 सेंटीमीटर डिस्टेंस ले लेंगे और कंपास का जो पॉइंट है वो ए पर रखेंगे। अब यहाँ इस सेगमेंट पर एक आर्क ड्रॉ करेंगे। ये जो आर्क ने यहाँ कट किया है ये हमको पॉइंट डी मिल चुका है। ओके, ये है 4.5 डिस्टेंस पर 4.5 सेंटीमीटर। ओके, पॉइंट बी से सी तक का डिस्टेंस भी 4.5 सेंटीमीटर है, तो फिर से ये आर्क बनानी है। पॉइंट बी से सी तक का डिस्टेंस है 4.5 सेंटीमीटर, लेकिन ये जो आर्क है इससे हमको पॉइंट सी नहीं मिलता है। हमको क्या करना पड़ेगा, पॉइंट डी से 6 सेंटीमीटर पर फिर से एक आर्क बनानी पड़ेगी। तो ये आर्क जहां कट करेगी वो पॉइंट रहेगा पॉइंट सी। ओके, तो अब हम क्या करेंगे, कंपास में फिर से 6 सेंटीमीटर डिस्टेंस ले लेंगे। अब कंपास का जो पॉइंट है वो कहाँ रखेंगे, वो डी पर रखेंगे। ओके, कंपास का पॉइंट हमने डी पर रखा। कंपास के पॉइंट में और कंपास में कितना डिस्टेंस है, इसमें 6 सेंटीमीटर का डिस्टेंस है, मतलब डी से 6 सेंटीमीटर पर हमको एक पॉइंट मिलने वाला है। ये आर्क को हमने कट कर दिया, राइट। अब ये जो पॉइंट हमको मिला है ये है पॉइंट सी, तो इसको अब हम ज्वाइन कर देंगे डी के साथ। देखिए ये एग्जैक्ट 6 सेंटीमीटर डिस्टेंस पर बना है, राइट। और अब इसको बी के साथ भी ज्वाइन कर देंगे। ये देखिए ये 4.5 सेंटीमीटर डिस्टेंस पर बना है, राइट। बी से 4.5 सेंटीमीटर पर है और डी से 6 सेंटीमीटर पर ये पॉइंट सी हमको मिला है। यहाँ पर इनकी लेंथ लिख देंगे, ये है 6 centimetre and this is 4.5 centimetre. ये सारे एंगल्स जो है ये 90 डिग्री के हैं, तो इनको भी हम मार्क कर देंगे। ये जो मार्किंग है, ये जो सिंबल है, ये 90 डिग्री एंगल का है। राइट एंगल अगर है तो इस तरह से हमको उसका सिंबल देना पड़ता है। ओके, तो ये जो rectangle बना है वो ए बी सी डी है, जो कि हमारा रिक्वायर्ड rectangle है। ओके, नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन। हमारा सेकेंड क्वेश्चन है, draw a square W X Y Z with side 5.2 centimetre. अब यहाँ पर हमको सिर्फ एक ही दिया है साइड 5.2 सेंटीमीटर, तो अब इस पर से हमको square ड्रॉ करना है। तो आइए देख लेते हैं square की प्रॉपर्टीज क्या क्या है। देखिए square की डेफिनेशन देख लेते हैं।
If all sides and all angles of a quadrilateral are congruent, it is called a square. Rectangle में हमने क्या देखा था कि ऑल एंगल्स आर 90 डिग्री और opposite sides congruent, but square में क्या है, all sides are congruent. That means ये चारों साइड्स जो है वो सेम लेंथ की है, ये एक प्रॉपर्टी है और चारों एंगल्स कॉन्ग्रुएंट है, चारों एंगल सेम मेजर के है। दैट मीन्स ये चारों एंगल क्या है, 90 डिग्री के है। ओके, अगर Quadrilateral के चारों एंगल्स सेम मेजर के हैं तो वो राइट एंगल ही होते हैं। ओके, तो ये चारों एंगल्स राइट एंगल होते हैं और चारों साइड सेम लेंथ की होती है। ओके, कुछ और प्रॉपर्टीज भी है square की, वो भी देख लेते हैं। Diagonals are of equal length, that is they are congruent. इसके जो दोनों डायगोनल है वो भी कॉन्ग्रुएंट है, मतलब दोनों की लेंथ इक्वल है। Okay, diagonals bisect each other. Bisect करते हैं मतलब दो इक्वल पार्ट, जो दोनों डायगोनल एक दूसरे को जब इंटरसेक्ट करते हैं तो इक्वल पार्ट में डिवाइड होते हैं। दैट मीन्स ये जो बीई और डीई है ये सेम लेंथ के हैं और एई और सीई ये सेम लेंथ के हैं। Okay, diagonals are perpendicular to each other. Diagonals एक दूसरे को परपेंडिकुलर है, मतलब यहाँ जो एंगल बनता है, यहाँ जो एंगल बनता है, डायगोनल्स जब जहां पर इंटरसेक्ट करते हैं वहां जो एंगल बनता है वो 90 डिग्री का होता है। यहाँ भी 90 डिग्री है, यहाँ भी 90 डिग्री, यहाँ भी 90 और यहाँ भी 90 डिग्री का एंगल बनता है। ओके, ये जो चारों एंगल्स है ये 90 डिग्री के होते हैं। डायगोनल्स एक दूसरे के परपेंडिकुलर बाइसेक्टर है, मतलब वो एक दूसरे को परपेंडिकुलर भी है और एक दूसरे को बाइसेक्ट भी करते हैं। बाइसेक्ट मतलब bi means two and sect means part, तो दो इक्वल पार्ट्स में वो एक दूसरे को डिवाइड करते हैं। मतलब ये चारों पार्ट सेम लेंथ के ही रहने वाले हैं, क्योंकि ये दोनों डायगोनल्स भी तो कॉन्ग्रुएंट है ना। तो कॉन्ग्रुएंट डायगोनल के जब दो दो, दो पार्ट बनेंगे तो वो पार्ट भी कॉन्ग्रुएंट ही होने वाले हैं। Diagonals bisect the opposite angles. Opposite angle जो होते हैं, ये वाल एंगल डी और एंगल बी, एंगल ए और एंगल सी, ये जो अपोजिट एंगल होते हैं उनको डायगोनल्स बाइसेक्ट करते हैं। बाइसेक्ट करते हैं इसका मतलब क्या है कि टू इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करते हैं। तो यहां पर ये जो एंगल ए है इसके दो इक्वल पार्ट्स बनते हैं, दैट मीन्स ये एंगल और ये एंगल सेम मेजर का रहेगा।
ये एंगल और ये एंगल भी सेम मेजर का रहेगा, ये और ये भी सेम का रहेगा और ये और ये भी सेम का रहेगा। मतलब पहले तो ये चारों एंगल्स 90 डिग्री के थे, राइट। तो ये 45 का रहेगा, ये 45 का, ये 45 का, ये 45 का। मतलब ये जो बाइसेक्ट होने के बाद जितने एंगल्स बने हैं वो सारे 45 डिग्री के रहने वाले हैं। ओके, तो देखिए चारों साइड सेम लेंथ की है, चारों एंगल्स 90 डिग्री के हैं, जो डायगोनल्स है वो सेम लेंथ के हैं। डायगोनल्स की वजह से जो एंगल बन रहे हैं ये 90 डिग्री के बन रहे हैं। डायगोनल्स जब एक दूसरे को बाइसेक्ट करते हैं तो ये चारों साइड्स भी जो बनती है वो सेम लेंथ की बनती है। ओके, तो ये सारी square की प्रॉपर्टीज आप याद रखिए, तो आगे आपको वो काम में आने वाली है। ओके, तो अब हम डायरेक्टली प्रॉब्लम सॉल्व करते हैं। अब हमको क्या करना है, डब्ल्यू एक्स वाई जेड ये square ड्रॉ करना है जिसकी साइड रहेगी 5.2 सेंटीमीटर। तो सबसे पहले रफ फिगर ड्रॉ कर लेते हैं। ये हमने रफ फिगर ड्रॉ कर ली है, इसके नाम दे देते हैं W X Y Z 5.2 centimetre. ये एक साइड हमको दी है 5.2 centimetre, that means all the sides are of the length 5.2 centimetre, क्योंकि square की हर साइड ये सेम लेंथ की होती है। ये भी 5.2 सेंटीमीटर और ये भी 5.2 सेंटीमीटर। ओके, तो ये चारों साइड्स सेम लेंथ की है और ये चारों एंगल्स जो है ये 90 डिग्री है। दैट मीन्स चारों एंगल्स भी सेम मेजर के हैं। तो ये हमारी रफ फिगर है। अब हम डायरेक्टली फेयर फिगर ड्रॉ करते हैं। अब स्केल की हेल्प से 5.2 सेंटीमीटर का एक सेगमेंट ड्रॉ कर लेंगे। ये हमने सेगमेंट ड्रॉ कर लिया, इसकी लेंथ कितनी है 5.2 सेंटीमीटर। इसको नाम दे देंगे डब्ल्यू एक्स और इसकी लेंथ इसके नीचे लिख देंगे 5.2 सेंटीमीटर। अब प्रोटेक्टर की हेल्प से एंगल W 90 डिग्री का ड्रॉ करेंगे। तो प्रोटेक्टर का जो मिड पॉइंट है वो हमको एग्जैक्टली W इस पॉइंट पर रखना है, राइट। और 90 डिग्री पर हम मार्क कर देंगे। ये 90 डिग्री पर हमने मार्क कर दिया। अब इसको W के साथ हम ज्वाइन कर देंगे, ये 90 डिग्री। ओके, अब यहाँ पर 5.2 सेंटीमीटर पर Z ये पॉइंट रहने वाला है। ये जो Z पॉइंट है ये हमको कंपास की हेल्प से फाइंड आउट करना है। तो कंपास में अब हम 5.2 सेंटीमीटर डिस्टेंस ले लेंगे और कंपास का जो पॉइंट है वो हम W पर रख देंगे।
ओके, अब यहाँ आर्क ड्रॉ करेंगे। W पर पॉइंट रखकर इस जो ये जो सेगमेंट हमने ड्रॉ किया था 90 डिग्री वाला, उस पर हमने आर्क ड्रॉ की। तो ये जो पॉइंट हमको मिला है पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन, वो हमको पॉइंट Z मिल चुका है। ओके, ये है पॉइंट Z। अब क्या करेंगे, कंपास का जो पॉइंट है वो Z पर रखेंगे, क्योंकि Z Y ये जो डिस्टेंस है ये भी कितना है, ये भी 5.2 सेंटीमीटर है। तो हम Z पर कंपास का पॉइंट रखेंगे और फिर से एक आर्क ड्रॉ कर देंगे। ओके, अब एक्स वाई ये डिस्टेंस जो है वो भी कितना है, वो भी 5.2 सेंटीमीटर है। तो कंपास का पॉइंट हम कहाँ रखेंगे, एक्स पर रखेंगे। और 5.2 सेंटीमीटर डिस्टेंस तो हमने कंपास में लिया हुआ ही है, तो उसी डिस्टेंस को कंटिन्यू रखते हुए ये जो हमने आर्क ड्रॉ की थी Z पर पॉइंट रखकर, उस आर्क को अब कट कर देंगे, राइट। ये जो पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन हमको मिला है, ये दोनों आर्क ने एक दूसरे को जहां कट किया है वो पॉइंट Y हमको मिल चुका है। ओके, अब ये जो सारे पॉइंट्स हैं इनको हम ज्वाइन कर देंगे। तो Z से Y तक 5.2 सेंटीमीटर, देखिए यहाँ पर डिस्टेंस आ रहा है। ओके, अब X से Y तक जो पॉइंट है उसको भी ज्वाइन कर देंगे। देखिए ये भी कितना है, 5.2 सेंटीमीटर। तो ये सारे पॉइंट्स अब हमको मिल चुके हैं। ये हमारा square अब रेडी है। यहाँ पर 90 डिग्री का मार्किंग कर देंगे और सारी जो लेंथ है वो 5.2 सेंटीमीटर है, तो वो भी हम लिख देंगे 5.2 centimetre, 5.2 centimetre and this is also 5.2 centimetre. Okay, ये हमारा square रेडी है। Now next question, draw a rhombus K L M N such that its side is 4 centimeter and major angle K is 75 degrees. तो यहाँ पर हमको rhombus ड्रॉ करना है जिसका नाम है के एल एम एन और उसकी साइड की लेंथ है 4 सेंटीमीटर और एक एंगल दिया है वो है 75 डिग्रीज का। तो अब ये कैसे ड्रॉ करना है ये जानने के लिए सबसे पहले rhombus की प्रॉपर्टीज देख लेते हैं। ये है rhombus. Rhombus की प्रॉपर्टीज क्या है? If all sides of a quadrilateral are of equal length, that means congruent. अगर किसी Quadrilateral की सारी साइड्स, सारी मतलब चार, चार साइड्स इक्वल लेंथ की है, मतलब वो कॉन्ग्रुएंट है, तो it is called a rhombus. तो उसको क्या कहते हैं? उसको rhombus कहते हैं। देखिए यहाँ पर साइड्स के बारे में हमको बताया है, लेकिन एंगल्स के बारे में हमको कुछ भी नहीं बताया है। That means उसकी साइड्स तो इक्वल लेंथ की है, लेकिन ज़रूरी नहीं कि उसके एंगल्स इक्वल मेजर के ही रहेंगे, राइट। तो आप क्या कहेंगे कि square में भी तो साइड्स इक्वल लेंथ की थी, लेकिन square के सारे एंगल्स इक्वल मेजर के थे, लेकिन rhombus में ये ज़रूरी नहीं कि उसके सारे एंगल्स इक्वल मेजर के ही रहेंगे। ओके, दैट मीन्स ये जो Quadrilateral हमको दिया है ई एफ जी एच, इसमें ये सारी जो साइड्स है E F, F G, G H और ई एच, ये चारों साइड्स सेम लेंथ की है। ओके, अच्छा, और क्या क्या प्रॉपर्टीज है rhombus की ये देख लेते हैं। Opposite angles are congruent. Rhombus के जो अपोजिट एंगल्स होते हैं वो कॉन्ग्रुएंट होते हैं। दैट मीन्स ये जो एंगल एफ है ये और एंगल एच, ये दोनों कॉन्ग्रुएंट है, दोनों सेम मेजर के हैं। एंगल एफ और एंगल एच ये सेम मेजर के हैं। ओके, और एंगल ई और एंगल जी ये दोनों भी सेम मेजर के हैं। तो अपोजिट एंगल्स जो है वो कॉन्ग्रुएंट है। Diagonals bisect opposite angles of the rhombus. Rhombus के जो डायगोनल्स है वो क्या करते हैं, अपोजिट एंगल को बाइसेक्ट करते हैं, मतलब अपोजिट एंगल के दो इक्वल पार्ट करते हैं। दैट मीन्स ये जो डायगोनल है इसकी वजह से इस एंगल एफ के दो इक्वल पार्ट्स बने हैं और एंगल एच के भी दो इक्वल पार्ट्स बने हैं। ओके, तो इक्वल पार्ट्स बने हैं इसलिए हमने उनको सेम मार्किंग कर दिया। तो इसका और इसका मेजर सेम रहेगा। ये जो एंगल ई एफ एम और एंगल जी एफ एम है ये दोनों इक्वल मेजर के एंगल बने हैं। उसी तरह से एंगल ई एच एम और डी एच एम ये दोनों एंगल भी इक्वल मेजर के बनते हैं। ओके, इस डायगोनल की वजह से ये जो डायगोनल ई जी है इसकी वजह से एंगल ई के दो इक्वल पार्ट्स बने और एंगल जी के भी दो इक्वल पार्ट्स बने। ओके, तो ये दो एंगल और ये दो एंगल भी कॉन्ग्रुएंट बने हैं। Okay, diagonals bisect each other and they are perpendicular to each other. Diagonals एक दूसरे को बाइसेक्ट करते हैं, मतलब क्या होते हैं, वो एक दूसरे को इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करते हैं। ओके, ये जो दो डायगोनल्स है उन्होंने क्या किया, इक्वल पार्ट्स में दोनों को डिवाइड किया, मतलब ये जो ई एम है और जी एम है ये सेम लेंथ के बने हैं। ओके, और एफ एम और एच एम ये दोनों सेम लेंथ के हैं। ओके, दोनों पर देखिए हमने अलग-अलग मार्किंग किया है। ये दो सेम लेंथ के हैं, ये और ये सेम लेंथ के हैं और ये दोनों सेम लेंथ के हैं। ओके, तो डायगोनल्स एक दूसरे को बाइसेक्ट करते हैं और वो एक दूसरे को परपेंडिकुलर होते हैं। यहाँ पर वो 90 डिग्री के एंगल बनाते हैं, वो एक दूसरे को परपेंडिकुलर होते हैं। परपेंडिकुलर मतलब क्या होता है, वो 90 डिग्री के एंगल में एक दूसरे को इंटरसेप्ट करते हैं। तो diagonals are the perpendicular bisector of each other, मतलब वो एक दूसरे को परपेंडिकुलर भी होते हैं और एक दूसरे को बाइसेक्ट भी करते हैं। तो ये सारी प्रॉपर्टीज rhombus की याद रखिए, आपको आगे के सारे क्वेश्चन सॉल्व करने में काम में आने वाली है। तो अब हमको क्या करना है, rhombus ड्रॉ करना है, जिसकी एक साइड दी है हमको 4 सेंटीमीटर और उसका एंगल दिया है 75 डिग्रीज। तो हमको अब ये पता है कि rhombus की चारों साइड सेम लेंथ की होती है, तो चारों साइड्स उसकी 4 सेंटीमीटर की है और उसका एक एंगल 75 डिग्री का है। तो आइए अब हम ड्रॉ करते हैं। हमारा rhombus कुछ इस तरह से दिखने वाला है। ये इसको नाम दे देते हैं के एल एम एंड एन। इसकी चारों साइड्स 4 सेंटीमीटर की है। 4 centimetre, 4 centimetre, this is also 4 centimetre and this is also 4 centimetre. और इसका ये जो एंगल के है ये 75 डिग्रीज का है। ओके, तो हमको ये पांच चीज़ें पता है। अब हम डायरेक्टली फेयर फिगर ड्रॉ करते हैं। ओके, अब 4 सेंटीमीटर का एक सेगमेंट ड्रॉ करेंगे। ये हमने 4 सेंटीमीटर का सेगमेंट ड्रॉ कर लिया और इसका नाम दे देंगे के एल। ये है 4 सेंटीमीटर, राइट। अब हमको एंगल के 75 डिग्री का ड्रॉ करना है, तो हम प्रोटेक्टर ले लेंगे और के पर उसका मिड पॉइंट रख देंगे, राइट। अब यहाँ से इस साइड से हमको काउंटिंग शुरू करना है और इस साइड से हमको देखना है 75 कहाँ आता है। तो देखिए यहाँ पर आता है ये 70 और यहाँ आगे आता है 75। तो यहाँ पर हमको 75 हमने मार्क कर दिया और अब उसको ज्वाइन कर लेंगे। ये एंगल हमने 75 डिग्री का ड्रॉ कर लिया, यहाँ पर लिख देंगे 75 डिग्रीज। अब हमको ये पता है कि सारी साइड्स 4 सेंटीमीटर की है। अब हम कंपास ले लेंगे और कंपास के दोनों आर्म्स जो होते हैं उसमें 4 सेंटीमीटर का डिस्टेंस ले लेंगे और ये जो एंगल हमने ड्रॉ किया है 75 डिग्री का, ये जो सेगमेंट हमने ड्रॉ किया है उसको हम क्या करेंगे, 4 सेंटीमीटर पर कट कर देंगे।
ओके, ये जो पॉइंट हमको मिला है वो कौन सा है? वो है पॉइंट एन, राइट। अब पॉइंट एन पर कंपास का पॉइंट रखेंगे और फिर से एक आर्क बनाएंगे। अब हमको क्या करना है? पॉइंट एम फाइंड आउट करना है। तो पॉइंट एम कहाँ है? एन से 4 सेंटीमीटर पर है और एल से भी 4 सेंटीमीटर पर है। तो दोनों जगह पर एन पर और एल पर कंपास का पॉइंट रखकर हम दो आर्क्स बनाएंगे और वो दोनों आर्क्स एक दूसरे को जहां कट करेगी वो मिलेगा हमको पॉइंट एम। ओके, अब पॉइंट एल पर कंपास का पॉइंट रख दिया हमने और ये जो आर्क हमने बनाई थी उसको कट कर दिया, राइट। अब ये जो पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन हमको मिला है तो वो क्या है? वो है पॉइंट एम। ये पॉइंट एम एल इस पॉइंट से भी 4 सेंटीमीटर पर है और एन पॉइंट से भी 4 सेंटीमीटर पर है। तो अब इनको सबको हम ज्वाइन कर देंगे। एन से ज्वाइन किया एम को, देखिए ये है 4 सेंटीमीटर। ओके, ये है 4 सेंटीमीटर। अब एम से एल तक हमने ज्वाइन कर दिया, ये भी कितना है? ये भी है 4 सेंटीमीटर। इनकी सबकी अब हम लेंथ लिख देंगे। ये भी 4 सेंटीमीटर, ये भी 4 सेंटीमीटर और ये भी 4 सेंटीमीटर। ये सारी जो साइड्स है rhombus की वो सेम लेंथ की होती है, 4 सेंटीमीटर की। अब देखिए ये एंगल के 75 डिग्री का है, तो हमको ये भी पता है कि एंगल एम भी 75 डिग्री का ही होगा। ये हमको बताया नहीं है या पूछा भी नहीं है, ये मैं आपकी इंफॉर्मेशन के लिए आपको बता रही हूँ। ओके, क्योंकि अपोजिट एंगल्स जो होते हैं rhombus के वो सेम मेजर के होते हैं। तो ये है हमारा रिक्वायर्ड rhombus. तो अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, if diagonal of a rectangle is 26 centimetre and one side is 24 centimetre, find other side. यहाँ पर हमको rectangle की एक साइड और एक डायगोनल, इन दोनों की लेंथ दी है और
उस पर से हमको दूसरी साइड फाइंड आउट करनी है।
तो सबसे पहले हम रफ फिगर ड्रॉ कर लेते हैं। ये हमने रफ फिगर ड्रॉ कर लिया है। अब हम इसको नाम दे देंगे। ये हमने rectangle A B C D draw किया है, जिसकी एक साइड जो है वन साइड 24 सेंटीमीटर है। तो हम लेंथ ए बी को 24 सेंटीमीटर है ऐसा इमेजिन करेंगे। और हमको क्या दिया है, उसका जो डायगोनल है वो 26 सेंटीमीटर का है। तो ये जो डायगोनल है ये है 26 सेंटीमीटर, राइट।
और ये जो इंफॉर्मेशन हमको दी है उस पर से हमको इसकी सारी साइड्स की लेंथ फाइंड आउट करनी है। तो ये कैसे फाइंड आउट करेंगे? देखिए, हमको ये पता है कि सारे एंगल्स जो होते हैं rectangle के वो 90 डिग्री के होते हैं, राइट। तो ये सारे 90 डिग्री के एंगल हैं। तो अब यहाँ पर इस फिगर में हमको दो ट्रायंगल दिख रहे हैं, दो ट्रायंगल से ये एक rectangle बना है, राइट। तो ये जो ट्रायंगल है ट्रायंगल ए बी डी, तो इसमें ये एंगल 90 डिग्री का है और उसकी एक साइड और ये डायगोनल ये हमको पता है, तो उस पर से हम ये साइड फाइंड आउट कर सकते हैं। वो हम कैसे फाइंड आउट करेंगे? वो हम पाइथागोरस थ्योरम का यूज करके फाइंड आउट कर सकते हैं, राइट। क्योंकि ये राइट एंगल ट्रायंगल बन रहा है यहाँ पर, ये जो ट्रायंगल ए बी डी है ये राइट एंगल ट्रायंगल है, तो यहाँ पर हम पाइथागोरस थ्योरम का यूज करके ये side A D find out कर सकते हैं, राइट। तो यहाँ अब हम लिखेंगे in quadrilateral A B C D length BD is equal to 26 centimeter, length AB is equal to 24 centimeter and major angle A is equal to 90 degree. ये 90 डिग्री है, इसका रीजन क्या है? Property of a rectangle, right. ये प्रॉपर्टी है rectangle की कि rectangle के सारे एंगल जो होते हैं वो 90 डिग्रीज के होते हैं। तो major angle A 90 degree, therefore in triangle ABD we can use Pythagoras theorem. Pythagoras theorem क्या है?
According to Pythagoras theorem, hypotenuse square is equal to side 1 square plus side 2 square. तो यहाँ पर हाइपोटेनियस क्या है? Hypotenuse is the diagonal of the rectangle. That means DB is the hypotenuse. Okay?
Length BD square is equal to length AB square plus length AD square. यहाँ पर हमको लिखना पड़ेगा रीजन इसका क्या है, पाइथागोरस थ्योरम। तो अब यहाँ पर हम BD की वैल्यू पुट कर देंगे, AB की भी वैल्यू पुट कर देंगे। BD कितना है, 26, 26 square is equal to length AB हमको पता है क्या है, 24 का square प्लस लेंथ AD हमको पता नहीं है, तो length AD square as it is लिख देंगे, लेंथ AD square, राइट। आप 26 का square पहले फाइंड आउट करेंगे, 26 इंटू 26 कीजिए, ये कितना आता है, 26 का square अगर हम करते हैं, 26 इंटू 26 करते हैं तो ये आता है 676 इज इक्वल टू 24 का square आता है 576 plus length A D square. अब हमको length A D find out करना है। फाइंड आउट करने के लिए हम क्या करेंगे, 676 और ये 576 हमको लेफ्ट साइड में लेना है, minus 576 is equal to length A D square. तो ये आता है 100। 100 is equal to length A D square. अब यहाँ पर square है तो इसको हम square रूट करेंगे तो हमको लेंथ ए डी का लेंथ समझ में आएगा। ओके, तो square रूट ऑफ 100, इसका मतलब हम क्या कर रहे हैं, दोनों साइड का हम square रूट ले रहे हैं। Square root of 100 is equal to square root of length A D square. दोनों साइड का square रूट हमने ले लिया तो ये square रूट का साइन और ये square ये कट हो जाएगा। तो length A D is equal to 100 का square रूट क्या है, 10, 10 is equal to length A D. तो लेंथ ए डी कितना आता है, 10 सेंटीमीटर। ये जो rectangle है यहाँ पर लेंथ ए डी है 10 सेंटीमीटर, लेंथ बी सी भी है 10 सेंटीमीटर और ये 24 है तो इसका अपोजिट साइड जो है डी सी ये कितना है, 24 सेंटीमीटर, राइट। तो हमको सारे साइड्स की लेंथ पता चल चुकी है। तो अब हम आंसर लिखेंगे। तो आंसर है the other sides of the rectangle are 10 centimetre, 24 centimetre and 10 centimetre respectively. Okay, तो आज के इस सेशन में ये चार क्वेश्चन हमने सॉल्व किए हैं। हमारे अगले वीडियो में आगे के जो सारे क्वेश्चंस हैं वो आपको देखने को मिलेंगे। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में। आई होप ये पूरे जो क्वेश्चंस हमने सॉल्व किए हैं तो वो आपको अच्छे से समझ में आए होंगे। अगर आए हैं तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you, thank you very much.